तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Z I M versus I N D Zimbabwe versus India. Zimbabwe और India के बीच में जो है ये सेकंड टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। पांच टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज है, जिसको पहला मैच जो था वो Zimbabwe की टीम ने काफ़ी अच्छे तरीके से जो है विन किया था और यहाँ पर ये सेकंड मैच होने वाला है। चार बज के तीस मिनट पे मैच होगा, Harare के वेन्यू पे मैच होने वाला है। फुल स्टैट्स इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको देंगे, यानी कि पूरी जानकारी आपको मिलेगी। तो वीडियो को मेरे भाई आप बस पूरा देखना, पूरा देखोगे आपको बहुत अच्छा लगेगा वीडियो और वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले तो आपको माई मास्टर सॉरी यहाँ पर जो है विजन इलेवन एप्लीकेशन के बारे में बता दें। विजन इलेवन और माई मास्टर इलेवन एप्लीकेशन दोनों की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगी, वहाँ से जो है इसको डाउनलोड कर लेना, रॉयल ब्रो रेफर कोड डाल देना। विजन इलेवन पे भाई चल रहा है पचास हज़ार रुपये का गिववे, तो गिववे में जरूर से पार्टिसिपेट किया करो। ग्रैंड लीग भी अगर आप देखोगे तो भाई एक करोड़ रुपये वाली ग्रैंड लीग आई है, बहुत अच्छी अच्छी ग्रैंड लीग यहाँ पर आती रहती है और स्मॉल लीग में आपको लो एंट्री फीस लगती है। तो आप जो है विजन इलेवन को ज़रूर से डाउनलोड कर लेना कर लेना और यहाँ पर जो है खेलना आप स्टार्ट करो। आप एक बार यहाँ पर खेलोगे ना तो बोलोगे भाई कि यही सबसे बढ़िया है और यही सबसे बेस्ट है। और देख लो भाई पचास हज़ार रुपये का गिववे है, यहाँ पर तो अपनी टीम ज़रूर से डालना। चलिए अब डायरेक्टली मैच के बारे में बात करते हैं। Zimbabwe vs India, ये जो है सेकंड टी ट्वेंटी मैच है। चार बज के तीस मिनट पे Harare Sports Club जो है Harare के वेन्यू पे मैच हो रहा है। यहाँ की अगर पिच रिपोर्ट की बात की जाए, यहाँ की पिच पे अच्छी बैट देखने के लिए मिलती है। लास्ट मैच में जो है हमें अच्छी बैट देखने के लिए नहीं मिली, India की भी बैट खराब रही और Zimbabwe की तो थोड़ी सी हाई है। या और अगर मैं बात करूँ तो फास्ट बॉलर्स को एडवांटेज रहता है, लेकिन स्पिनर जो है यहाँ पर गेम में आए और स्पिनर्स को भी जो है यहाँ पर विकेट मिला। रवि बिश्नोई ने जो है बहुत अच्छी जो है बॉलिंग कराई थी। तो यहाँ पर आपको जो है पिच रिपोर्ट हमने जो बताई थी लास्ट में वीडियो में, वही लगभग लगभग सेम थी। आर्टिफिशियल ये पिच रिपोर्ट है, ऑफिशियल पिच रिपोर्ट आएगी, मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। कल मैं जो है थोड़ा सा अपना चेकअप कराने गया था तो मैं जो है मैच कवर नहीं कर पाया था, लेकिन आज वाला मैच मैं हंड्रेड परसेंट जो है कवर करके आपको देने वाला हूँ। जो भी टीम यहाँ पे टॉस विन करेगी ना वो बॉल फर्स्ट करेगी। वीडियो को लाइक शेयर मेरे भाई कर दीजिए, अगर आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक आप जरूर से किया करें यार, काफ़ी सपोर्ट और मोटिवेशन मिलता है। वेन्यू स्टैट्स की बात की जाए, इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे टोटल जो है इकतालीस टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं, तेईस बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है और अट्ठारह बार जो है बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एक सौ छप्पन रन जो है एवरेज स्कोर है, दो सौ उनतीस रन यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर है और निन्यानवे रन लोवेस्ट स्कोर है। इकतालीस मैचेस में बीस मैचेस में एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर बना है। एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन के बीच में आठ मैचेस में, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में सात मैचेस में और एक सौ नब्बे से ऊपर जो है छः मैचेस में यहाँ पर स्कोर कार्ड जो है रहा है। वेन्यू पर जो लास्ट मैच खेला गया था वो छः जुलाई यानी कि जो है कल ही मैच खेला गया था और इस मैच में आप देख सकते हो कि बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने सिर्फ जो है तेरह रन से मैच विन किया था। टोटल उन्नीस विकेट जो है इस मैच में गिरी थी, जबकि उसके पहले वाले मैच अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर थोड़े से अच्छे रन बनते हुए जो है आपको दिखाई देंगे। तो ये लास्ट के कुछ जो मैचेस हैं जो कि दो हज़ार तेईस में खेले गए हैं, इनका भी स्कोर कार्ड आपको ज़रूर से जो है देखना चाहिए।
गाइज अब बात करते हैं हेड टू हेड के रिकॉर्ड की। तो हेड टू हेड के रिकॉर्ड में अगर आप देखोगे टोटल जो है नौ टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं Zimbabwe और India के बीच में। तीन बार Zimbabwe की टीम ने विन किया है और छः बार India की टीम ने जो है विन किया हुआ है। Harare के वेन्यू पे Zimbabwe का रिकॉर्ड अच्छा है और India का भी रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि Harare के ही वेन्यू पे जो है एक मैच ये वाला Zimbabwe ने विन किया है और ये दो मैचेस जो है India की टीम ने विन किए हैं और ये रिसेंट वाला जो है Zimbabwe की टीम ने विन किया है। यानी कि लास्ट के चार मैचेस में दो मैच Zimbabwe की टीम ने और दो मैच India की टीम ने विन किया है। जबकि हेड टू हेड के रिकॉर्ड में अगर आप देखोगे तो Zimbabwe की टीम ने जो है दो मैचेस विन किए हैं और तीन मैचेस जो है यहाँ पर रिसेंट में India की टीम ने विन किए हैं। टोटल ओवरऑल India की टीम का थोड़ा अच्छा है और आप समझ सकते हो कि भाई वर्ल्ड चैंपियन टीम है, एक मैच में हो गया भाई, युवा खिलाड़ी हैं, लेकिन वही था कि भाई जो है ये काफ़ी सारी बेइज्जती हुई। बारह विन कंटिन्यू जो है India टीम ने किए थे और ये तेरहवां विन होना चाहिए था, लेकिन ये विन भी जो है लॉस हो गया। अब यहाँ पर हमने रिसेंट फॉर्म भी डाल रखी है, लास्ट फाइव मैचेस आपको ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी बता रखी हैं, आप यहाँ पर देख लो, बस लास्ट वाला मैच जो है यहाँ पर इंक्लूड कर लेना। प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं तो देखो यार प्लेइंग इलेवन में मुझे नहीं लगता कि कोई भी चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगे। सेम प्लेइंग इलेवन जो है आपको लगभग लगभग देखने के लिए मिलने वाली है। इनोसेंट काया के साथ में वेस्ली मदवीरे आपको ओपन करते हुए मिलेंगे। वन डाउन पे ब्रायन बेनेट है, उसके बाद सिकंदर राजा है, डीनो मायर्स है, जोनाथन कैम्पबेल है, सी मदाने है, वेलिंगटन मसक ज़्यादा है, लुक जोंग है, ब्लेसिंग मुजरबानी है और टंडई चटारा है। ये Zimbabwe टीम की प्लेइंग इलेवन है। प्लेइंग इलेवन के साथ साथ प्लेयर रोल भी हमने दिया हुआ है और आपको लास्ट वीडियो में मैंने बताया भी था कि कौन कौन से प्लेयर इनके जो है रहेंगे जिनको आपको जो है प्रेफरेंस देनी चाहिए। सबसे पहले बॉलिंग में अगर आप देखोगे तो भाई ब्लेसिंग मुजरबानी, उसके बाद टंडई चटारा, फिर लुक जोंग, उसके बाद जो है वेलिंगटन मसक ज़्यादा और सिकंदर राजा तो बॉलिंग करते ही हैं, तो भाई सिकंदर राजा तो आपकी मैक्सिमम टीम्स में होने चाहिए। हम ये सारी चीज़ें ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पर India टीम की प्लेइंग इलेवन। शुभमन गिल के साथ में अभिषेक शर्मा आपको ओपन करते हुए मिलेंगे। वन डाउन पे ऋतुराज गायकवाड़ है, उसके बाद रियान पराग है, रिंकू सिंह है, ध्रुव जुरेल है, वाशिंगटन सुंदर है, रवि बिश्नोई है, आवेश खान है, मुकेश कुमार है और खलील अहमद है। ये India टीम की प्लेइंग इलेवन है। दोनों ही टीम की playing eleven with batting order player role में जो है लिखे हुए हैं। अब प्लेयर की परफॉर्मेंस की बात करते हैं। इनोसेंट का या मुकेश कुमार इनने जो है इनको बोल्ड मारा, हेड टू हेड में लास्ट एक ही मैच है इनका। बाकी ओवरऑल इनका कैरियर स्टेट्स आप देख सकते हो, सॉरी वेन्यू पे स्टेट्स देख, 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 देख सकते हो। छः मैचेस खेले हैं, 120 रन है और जो है 24 का एवरेज है। वेस्ली मदवीरे ने जो है 21 रन किया। ब्रायन मनेट जो है बॉलिंग भी कर लेते हैं, 22 रन प्लस एक विकेट है और वेन्यू पर चार मैचेस खेले हैं, 50 रन है सिर्फ, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा। सिकंदर राजा ने जो भाई सत्रह रन किया और तीन विकेट भी लेकर गए और ये अच्छा परफॉर्म करता है भाई, चाहे कोई भी खिलाड़ी हो किसी भी लीग में चला जाए, यह जो है अच्छा परफॉर्मर है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ बॉलिंग में, अगर आप देखोगे लुक जोंग को एक विकेट मिला, मुजरबानी को एक विकेट और टंडेई चटारा को भाई तीन विकेट मिला, एक विकेट वेलिंगटन मसक ज़्यादा को भी मिला।
ये लास्ट मैच की जो है इनकी बॉलिंग है। बॉलिंग में अगर आप देखोगे तो बहुत ही अच्छी इन्होंने बॉलिंग भी कराई थी। आ, किसने कितने ओवर डाले थे वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर जो है डाल रखी हैं। बॉलिंग इनकी जो है सेकंड थी और India की टीम को भाई इन्होंने पूरे जो है ऑल आउट कर दिया था। इंडियन की प्लेयर की अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं, गिल ने जो है इकतीस रन की इनिंग्स खेली जो कि सबसे हाईएस्ट रन, रन थे इस दोनों ही टीमों को मिला के। उसके बाद अभिषेक शर्मा विकेटलेस रहे, दो ओवर डाले थे इन्होंने और डेब्यू मैच था भाई, लेकिन जो है विकेटलेस रहे और जीरो रन पे आउट हुए। ऋतुराज गायकवाड़ सात रन पे आउट हुए, रियान पराग दो रन पे और रिंकू सिंह जीरो रन पे। ध्रुव जुरेल जिनसे काफ़ी उम्मीद थी और बड़े इनके भी जो है चर्चे रहते हैं, तो भाई ध्रुव जुरेल जो है मात्र छः रन पे आउट हुए। सुंदर ने जो है अगर आप देखोगे थोड़ा सा सुंदर काम जरूर से किया था, सत्ताईस रन प्लस दो विकेट, तो भाई बॉलिंग भी कर लेता है बंदा और जो है बैट भी कर लेता है, हालांकि बैट ऑर्डर काफ़ी नीचे है। रवि बिश्नोई ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराई थी भाई, दो मेडन ओवर डाले थे और जो है अगर आप देखोगे तो चार विकेट लेकर गए थे। चार ओवर में जो है दो मेडन ओवर और जो है यहाँ पर सिर्फ तेरह रन देके चार विकेट इन्होंने लिया था। मुकेश कुमार को एक विकेट मिला था, आवेश खान को एक विकेट और सुंदर को जो है दो विकेट। पावर प्ले में आपको जो है खलील अहमद और मुकेश कुमार गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे और आवेश खान, मुकेश कुमार, खलील अहमद यही जो है आपको डेथ में भी गेंदबाजी करते हुए मिलने वाले हैं। Abhishek Sharma as a part time जो है आपको बॉल करते हुए मिलेंगे, तो ध्यान रखिएगा Abhishek Sharma full time bowler नहीं है। आ, शायद से इस मैच में तो मुझे लगता है कि बॉलिंग भी इनको नाम दी जाए। अब बात करते हैं टॉप पिक्स की। टॉप पिक्स यानी की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहेंगे, तो देखो यार शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, रियान पराग, सिकंदर रजा, रिंकू सिंह, रवि बिश्नोई, लुक जोंग और जो है अभिषेक शर्मा, ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं, लोग इन पर फोकस कर रहे हैं। आप भी जो है अपने टीम में इनको जो है लेके जा सकते हैं। स्मॉल लीग में सीबीसी की बात की जाए, शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, रियान पराग, सिकंदर रजा, ये सीबीसी के लिए one of the best options है। इसमें ध्यान रखिएगा कि रियान पराग बॉलिंग भी कर लेते हैं। ग्रैंड लीग में जा रहे हैं ना तो टॉप ऑर्डर फॉलो नहीं कर रहे हैं तो रिंकू सिंह को करिए, अभी रवि बिश्नोई को जो है कैप्टन वाइस कैप्टन करिए, लुक जोंग पे थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो और अभिषेक शर्मा को अगर बॉलिंग मिलेगी ना तो ये बंदा जो है फोड़ सकता है। आईपीएल में यार बहुत अच्छे फॉर्म में था। Zimbabwe टीम की पूरी फुल स्कोर डिटेल है, India टीम की पूरी फुल स्कोर डिटेल है, तो दोनों ही टीम की हमने यहाँ पर स्कोर डिटेल भी शेयर करी है, तो आप स्कोर डिटेल भी इनकी देख सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और भाई विजन इलेवन को डाउनलोड कर लेना और टेलीग्राम का चैनल भी जो है ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। देखो टेलीग्राम पे बहुत सारे मैचेस मैं आज कवर करने वाला हूँ, क्योंकि आज मैं फ्री हूँ और घर पे रहूँगा तो भाई बहुत सारे मैचेस मैं कवर करूँगा, तो आप लोग Telegram Channel पे ज़रूर से जुड़िएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है Telegram Channel और विजन इलेवन की लिंक जो है डाल रखी है। Dream11 पे चलते हैं, जहाँ पे अपनी हम थ्री मेंबर और फोर मेंबर की जो है टीम रेडी करेंगे।
विकेट कीपिंग सेक्शन से जो है शुरुआत करेंगे। आपको सी मदाने, ध्रुव जुरेल, आपको दो ऑप्शंस मिलती है। अब देखो यार यहाँ पर जो है क्या है ना कि दोनों का बैटर थोड़ा सा नीचे है। फिलहाल मैं सेफ ऑप्शन यहाँ पर जो है ध्रुव जुरेल के ही साथ में जाऊँगा। सी मदाने का कोई ठीक नहीं है। मैंने शुभमन गिल को लिया है, ऋतुराज गायकवाड़ को लिया है, बाकी यहाँ पर आप जिसको चाहो ले सकते हो, मैं नहीं ले पाया हूँ। सिकंदर रजा को लिया है, अभिषेक शर्मा को लिया है और यहाँ पर जो है बी बनेट को अपनी टीम में लिया है। बॉल में अगर मैं बात करूं तो मैंने रवि बिश्नोई को लिया है, आवेश खान को लिया है, मुकेश कुमार, खलील अहमद को अपनी टीम में लिया है। India के सारे बॉलर्स को मैं रखूंगा। इसके अलावा मैं ब्लेसिंग मुजरबानी को जो है अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ। आप चाहो तो एक्स्ट्रा बैटर जो है अपनी टीम में रख सकते हो, लेकिन मैं नहीं ले पाया हूँ। और अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो है Zimbabwe के मैंने तीन प्लेयर लिए हैं, आठ प्लेयर मैंने India के लिए हैं। ध्रुव जुरेल है हमारी टीम में, शुभमन गिल है, ऋतुराज गायकवाड़ है, सिकंदर रजा है, अभिषेक शर्मा है, बी बनेट है, ब्लेसिंग मुजरबानी है, रवि बिश्नोई है, आवेश खान है, खलील अहमद है और मुकेश कुमार है। तो ये हमारी टीम रहने वाली है। सीवीसी की बात करें तो देखो यार Sikandar Raza one of the best options मिलती है। थोड़े से जो है रन पंद्रह बीस रन करके आपको दे देंगे और एक विकेट अगर निकाल लिए ना तो उस जो है कंडीशन में ये कैप्टन के अच्छी ऑप्शन है। और यहाँ पर अभिषेक शर्मा को जो है मैंने वाइस कैप्टनसी दी है क्योंकि मुझे लगता है कि शायद से एक ओवर भी अगर मिल जाए तो ये बंदा जो है विकेट निकाल लेगा। दूसरी चीज़ है कि इस मैच में जो है ये बंदे से मुझे काफ़ी उम्मीद है कि पंद्रह रन से बीस रन एटलीस्ट ये करके दे, और वो अगर कर दिया ना तो वाइस कैप्टनसी जो है सफल हो जाएगी। आप यहाँ पर क्या कर सकते हो कि भाई आवेश खान, खलील अहमद, मुकेश कुमार या रवि बिश्नोई के भी साथ में जा सकते हो एज अ सी बी सी। ये भी जो है अच्छी ऑप्शंस है। तो India के जो भी प्लेयर रहेंगे ना वो सी बी सी के लिए अच्छी ऑप्शन हमेशा रहेंगे। ग्रैंड लीग की टीम में तो वन बाई वन करके आपको ट्राई करना ही चाहिए। अगर आप बीस टीम बना रहे हो तो सबको भाई ट्राई कर लेना, कोई भी प्लेयर कभी भी जो है चल सकता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।